जी हाँ दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत की एक ऐसी बात बताने वाले हैं जो आप सभी को भी काफ़ी मोटिवेट करेगी और यही होता है कॉन्फिडेंस जो सुशांत सिंह के अंदर था। दरअसल ये वाकया है दोस्तों सुशांत सिंह के स्कूल के दिनों का, जहाँ की उनकी करीबी फ्रेंड आरती बत्रा दुआ ने बताया था कि किस प्रकार से सुशांत ने उन्हें एक ऑटोग्राफ दिया था जब सुशांत ने कोई भी ऐसा मुकाम नहीं हासिल किया था कि कह सकें कि यहाँ ये ही एस एस आर है। लेकिन बाद में सुशांत ने उस खास दोस्त को ऑटोग्राफ दिया और ये कहा था कि तुम्हें बाद में लाइन में खड़ा नहीं होना पड़ेगा। तो पूरी बात बताते हैं दोस्तों कि आरती बत्रा दुआ ने सुशांत सिंह के जाने के बाद ये एक इमोशनल बयान देते हुए कहा कि हमारा फेयरवेल का दिन था स्कूल का, मुझे बहुत बुरा लग रहा था क्योंकि सुशांत काफ़ी अच्छा व्यक्ति था और वो हमसे अलग हो रहा था। वो कहती हैं कि मुझे अभी भी याद है कि हमारे स्कूल में इंजीनियरिंग कोचिंग सेंटर वाले लोग आए थे और ब्राउन कलर के लिफाफे में सैम्पल पेपर्स दे रहे थे। सुशांत मेरे बराबर में ही बैठा था। उसने मेरी ओर देखा और फिर मेरे हाथ से लिफाफा लेकर उस पर लिख दिया, लॉट्स ऑफ लव सुशांत, यानी कि ढेर सारा प्यार सुशांत की तरफ से। फिर आरती कहती हैं कि मैं उस समय बहुत नाराज़ हुई। मैंने उनसे कहा कि पागल, ये तुमने क्या कर दिया, लेकिन सुशांत ने भी मुस्कुराते हुए कहा कि रख ले, काम आएगा तेरे, क्योंकि वो कहती हैं कि मैं बहुत गुस्सा हुई थी और उसने मेरा लिफाफा अपना नाम लिखकर ख़राब कर दिया। तब मैंने उससे कहा था कि अपना लिफाफा मुझे दे और मेरा ले ले। तब उसने मुझसे कहा था कि रख ले, बाद में लाइन में खड़े होने के लिए भी क्या पता ना मिले समय। और उसने यानी कि सुशांत ने अपनी फ्रेंड से कहा था कि रख ले, बाद में लाइन में भी खड़े होने का समय नहीं मिलेगा तुझे, और उसने वह बात साबित भी कर दिखाया। उसने अपने सपने को पूरा करने के लिए जी जान लगा दी। मुझे इस पर प्राउड फील होता है। मेरे पास अभी भी सुशांत का लिफाफा जो ब्राउन कलर का, जिस पर उसने अपना नाम लिखा था और लॉट्स ऑफ लव लिखा था, वो आज भी मौजूद है। आरती ने आगे कहा कि सुशांत दोस्तों की बहुत परवाह करते थे। उन्हें याद है कि सुशांत एक बार दिल्ली से उज्जैन सिर्फ इसलिए गए थे ताकि उनकी दोस्त नव्या जिंदल को ये बता सके कि उन्होंने इंजीनियरिंग छोड़कर एंटरटेनमेंट की फील्ड में करियर बनाने का फैसला कर लिया है। भारती ने आगे बताया कि उन्हें और नव्या को सुशांत का ऐसा फैसला सुनकर झटका लगा था और उन्हें समझाने की कोशिश भी की थी, क्योंकि दिल्ली कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में सुशांत का सपना था और सुशांत ने एक ऐसी रैंक हासिल करी थी जो लोग सपने में देखते थे। आरती ने आगे कहा कि सुशांत ने एक्टर बनने से पहले श्यामक डावर का डांस ग्रुप ज्वाइन कर लिया। वह ऐश्वर्या बच्चन के साथ परफॉर्म भी करके फूले नहीं समा रहे थे। आरती को अब भी यकीन नहीं होता कि सुशांत डिप्रेशन का शिकार थे और उन्होंने अपनी ही जान लेने जैसा कदम उठाया होगा। Next9Life की रिपोर्ट।